हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज चल रही है मैपिंग की, जिसमें हम लोग बेसिक से एडवांस तक देख रहे हैं। इसका लेक्चर नंबर आपको 3 देखने को मिलेगा। इससे पहले के जो प्रीवियस पार्ट है जिन लोगों ने नहीं देखे हैं वो लोग जाकर के देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया जाएगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हैं। जिसमें हम लोगों ने पार्ट नंबर 0 से स्टार्ट किया था। पार्ट नंबर 0 में हम लोग महाद्वीप और महासागरों के बारे में बहुत सारे तथ्यों के बारे में देखे थे। तो आप लोगों ने देखा होगा कि वहां पर आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिली। इसके अलावा हम लोगों ने पार्ट नंबर 1 में देखा कि एटलस पढ़ने से पहले आपको कुछ चीजें हैं वो जानना जरूरी होता है, तभी एटलस आप अच्छे से समझ सकते हैं। तो पार्ट नंबर 1 जाकर के देख लीजिए जिन लोगों ने नहीं देखा। इसके अलावा पार्ट नंबर 2 में हम लोग उत्तरी अमेरिका और जो दक्षिणी अमेरिका है इसके सभी देशों के नाम हम आपको एक सिस्टमेटिक रूप से एक कॉन्सेप्ट के साथ में आपको याद कराए थे और बहुत सारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन भी आपको कॉन्सेप्ट के साथ में याद करा दिए थे। तो वो सारी चीजें हम लोग देख चुके हैं। तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे उत्तरी अमेरिका के बारे में, यानी कि नॉर्थ अमेरिका है, ये आज का हमारा टॉपिक है, इसको हम लोग आज कवर करेंगे। और इसको भी ज्यादा दबाव नहीं लेना है एटलस को पढ़ते वक्त, बस जितना आपको पढ़ाया जा रहा है ये 30 से 40 मिनट की जो आपकी वीडियो डेली आपको मिला करेगी। इसके अलावा आपको बस 5 मिनट, ओके, बस 5 मिनट किस वक्त, जब आप लोग सो करके उठते हैं और आधी नींद में होते हैं, ऐसे डोलते रहते हैं ना, तो उसी अवस्था में, उसी मुद्रा में एक बड़ा सा मैप लगा लीजिए रूम के सामने और जिस क्रम में आपको, जिस सीक्वेंस में आपको पढ़ाया जाता है, बस उंगली से ऐसे आप लोग घूमते रहिए। देखिए एटलस को जिस दिन आपने पढ़ना स्टार्ट किया आप कभी भी उसको समझ नहीं सकते, लेकिन जब आप एटलस को फॉलो करना स्टार्ट करेंगे, फॉलो करने लगेंगे, तो आप एटलस के एकदम ऐसे आपको जो एटलस होगा दिमाग में ऐसे गोल गोल घूमने लगेगा। तो एटलस पर आपको घूमना है, जैसे आप अपनी गलियों में घूमते हैं। कभी गलियों में याद किया है कि पड़ोसी का गेट किस कलर का है? आप तो गलियों में हर चीज आप लोग जानते हैं कि पड़ोसी का गेट किस कलर का है और उसमें जो पड़ोस में जो कपड़े डालने आती हैं वो कितने बजे आती हैं और कितने बजे उतार करके लेके जाती हैं। कभी आपने रटा है कि हाँ भाई इतने बजे ही आती हैं, कपड़े डालने इतने बजे लेने आते हैं? नहीं। क्यों पता है? क्योंकि आप वहां से हमेशा गुजरते रहते हैं, टहलते रहते हैं। तो आपको उसी तरह से मैप पर टहलते हुए चलना है, जैसे आपको अपने गलियों की मोड़े याद हो जाएंगी, आपको सभी विशेषताएं याद हो जाएंगी, उसी तरह से एटलस में भी जितनी चीजें हैं आप लोग उसी तरह से याद कर लेंगे बिना किसी दबाव का। आपको पता भी नहीं चलेगा यार मुझे पूरा एटलस याद है क्या। तो चलिए हम लोग देखते हैं आज उत्तरी अमेरिका के बारे में, नॉर्थ अमेरिका के बारे में देखते हैं। लेकिन इसको स्टार्ट करने से पहले उत्तरी अमेरिका के देशों के बारे में एक बार आपको बता देते हैं। वैसे पार्ट नंबर 2 में हम लोग देख चुके हैं। देखिए यहाँ पर आपको अलास्का देखने को मिलेगा। हम लोग यहाँ से स्टार्ट नहीं किए थे, हम लोग कनाडा से स्टार्ट किए थे। हम आपको बताए थे किस तरह से आपको पढ़ना है, एक कॉन्सेप्ट आप लोगों के लिए दिए थे। तो देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जैसे यहाँ पर आपको कनाडा देखने को मिलेगा, कनाडा से आप लोग टहलते टहलते आएंगे, फिर आपको यूएसए देखने को मिलेगा, यूएस के बाद आपको मैक्सिको देखने को मिलेगा, मैक्सिको के बाद ही आपको ग्वाटेमाला देखने को मिलेगा, ग्वाटेमाला के बाद आपको एल सैल्वाडोर, फिर आपको यहाँ पर निकारागुआ, फिर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे, फिर आपको ये ऊपर आपको होंडुरस देखने को मिलेगा, नीचे निकारागुआ, और निकारागुआ से थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको कोस्टारिका, पनामा, और एक बच जाता है बेलिस बच जाता है। तो वो देखिए इस तरह से आप लोग याद कर सकते हैं। और फिर आपको कैरेबियन द्वीप समूह में बहुत सारे देश देखने को मिलेंगे। ओके, तो आज हम लोग देश तो देख लिए, बहुत ही सिंपल है, बस ऐसे दो चार बार घूम लिया करिए, इसी तरह से टहलते टहलते बताइए कनाडा से लेकर के आप क्यूबा तक पहुंच गए। चलिए हम लोग आगे इसका देखते हैं। तो देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है हम देखेंगे उत्तरी अमेरिका। तो उत्तरी अमेरिका के उत्तर में क्या देखने को मिलेगा आपको? आर्टिक ओशन देखने को मिलेगा, आर्टिक महासागर देखने को मिलेगा। तो आर्टिक महासागर में जो महत्वपूर्ण चीजें आपको ध्यान रखनी है वो चलिए हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए आर्टिक ओशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर देखिए हमने इधर नंबरिंग कर दिया है, जो भी महत्वपूर्ण चीजें हैं वो नंबरिंग कर दी है और उनके नाम लिख दिए। इधर हम केवल लोकेट करेंगे और उनसे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में आप लोगों के लिए बताएंगे, जो आप लोगों के लिए नोट कर लेना है। तो आपको एक नोटबुक बना करके रखनी है। जब भी हम पढ़ाया करें तो पेन और आपके पास पेपर एक होना चाहिए, अवश्य रूप से होना चाहिए। एटलस है तो बहुत अच्छी बात है, एटलस नहीं है तो जाकर के खरीद लाइए, लेकिन आज की क्लास कर लीजिए। ओके, और साथ में ब्लैंक मैप भी आप लोग पास में रखिएगा, कुछ दिनों तक, एक दो दिनों तक ब्लैंक मैप की जरूरत पड़ेगी, उसके बाद आप खुद से ड्रॉ करने लगेंगे। ओके, तो देखिए आपको सबसे पहले ये देखिए आर्टिक ओशन देखने को मिलेगा। आर्टिक ओशन में महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण कुछ आपको द्वीप देखने को मिलेंगे। देखिए सबसे पहला आपको बेफुट सी देखने को मिलेगा। तो देखिए बेफुट सी एक सागर है, यहाँ से हम लोग अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं, घूमना प्रारंभ करते हैं। घूमना बहुत अच्छा लगता है, खासकर लड़कों को तो बहुत अच्छा लगता है, तो आपको चलिए घुमाते ही है। तो सबसे पहले आपको बेफुट सी देखने को मिलेगा, फिर आप टहलते टहलते आगे आएंगे, फिर आपको बैंक आइलैंड देखने को मिलेगा। बैंक आइलैंड के बाद आपको एक विक्टोरिया आइलैंड है जो महत्वपूर्ण है, जो आपको देखने को मिलेगा। फिर आपको क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड्स देखने को मिलेगा, मतलब द्वीपों का एक समूह है, ये देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर बैफिन आइलैंड देखने को मिलेगा। बैफिन आइलैंड के बाद बैफिन बे देखने को मिलेगा। बैफिन बे के बाद आपको ग्रीनलैंड देखने को मिलेगा। ओके, तो ये चीजें हैं, इसी तरह से आपको पढ़नी है। दो चार बार घूमिए, आर्टिक ओशन क्या हो गया, कवर हो गया, समाप्त हो गया, खत्म हो गया। ओके, अब इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए जो आपको यहाँ पर ग्रीनलैंड देखने को मिलेगा, ये ग्रीनलैंड आर्टिक ओशन का सबसे बड़ा द्वीप है। क्या है? सबसे बड़ा द्वीप है, यानी कि ये फर्स्ट नंबर पे आता है, सबसे बड़ा है आर्टिक ओशन का। दूसरे नंबर पर अगर हम आकार की दृष्टि से बात करें तो आपको सेकंड नंबर पर बैफिन आइलैंड देखने को मिलेगा आकार की दृष्टि से। साथ में बैफिन आइलैंड है, ये हिम आवरण का बहुत ही एक सुंदर उदाहरण आपको देखने को मिलेगा। तो पहला क्या है? पहला है इस रीजन का ये दूसरा सबसे बड़ा द्वीप देखने को मिलेगा, साथ में ये हिम आवरण आवरण का एक सुंदर उदाहरण है, एक सुंदर उदाहरण है। ओके, और फिर आप आगे जाएंगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा, क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड्स देखने को मिलेंगे। तो क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड्स है, ये द्वीपों का एक समूह है। क्या है? द्वीपों का एक समूह है। और साथ में बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, ये जो क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड है ना, इससे उत्तरी चुंबकीय ध्रुव माना जाता है, नॉर्थ मैग्नेटिक पोल इसे माना जाता है। आपको भूचुंबक सिद्धांत के बारे में कुछ दिन पहले ही पढ़ाए हैं, आप लोगों को याद होगा। तो इसी के लिए, इस रीजन के लिए माना जाता है ये हमारा क्या है, आपको नॉर्थ मैग्नेटिक पोल है, मैग्नेटिक पोल है। ओके, तो यानी कि उत्तरी चुंबकीय ध्रुव इसको माना जाता है। तो पूछा जा सकता है निम्न में से किसको उत्तरी चुंबकीय ध्रुव माना जाता है, तो आप लोगों को ध्यान रखना है क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड है, इसी को माना जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है। और फिर आपको विक्टोरिया आइलैंड देखने को मिलेगा। विक्टोरिया आइलैंड है इस रीजन का तीसरा सबसे बड़ा द्वीप है, तीसरे नंबर पे आता है, मतलब थर्ड नंबर पर आता है। तो हो सकता है क्रम पूछ ले, घटते हुए क्रम में लगाइए, बढ़ते हुए क्रम में लगाइए, तो आप आराम से लगा सकते हैं। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे सर इतना हौच पौच कैसे बनाएं, इतना हौच पौच कैसे बनाएं, हमको तो नहीं बन रहा है। कुछ नहीं, दबाव नहीं लेना, एकदम दबाव नहीं लेना है। आज ही सर है ना आपके, तो देखिए कैसे बनाना है। तो आपको कैसे बनाना है, देखिए अगर बना पा रहे हैं तो उत्तरी अमेरिका का बना दीजिए, नहीं बना पा रहे सिर्फ गोला खींच लीजिए। गोला बचपन में खींचते हैं ना, वैसे ही देखिए यहाँ पर एक गोला खींचना है, समझ लीजिए यही क्या है, बैफुड सी है। बैफुड सी से आप थोड़ा सा इधर आएंगे तो आपको यहाँ पर बैंक आइलैंड देखने को मिलेगा, फिर विक्टोरिया आइलैंड, ऊपर क्या था क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड, फिर इधर बैफिन आइलैंड, फिर बैफिन बे बीच में पड़ेगा, फिर आपको ग्रीन आइलैंड। बस ऐसे ही बना लीजिए। और घूमते हुए कैसे आना है, आप देखिए इस तरह से घूमते हुए आएंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपको बैफूड सी देखने को मिलेगा, फिर आपको बैंक आइलैंड, फिर विक्टोरिया आइलैंड, फिर क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड, फिर आप लोग बैफिन आइलैंड पे गए, बैफिन आइलैंड के बाद बैफिन बे, बे क्या होती है, खाड़ी होती है, जो पार्ट नंबर 1 में आपको पढ़ा चुके हैं। फिर आप लोग कहाँ पहुंच गए, ग्रीनलैंड में पहुंच गए। दबाव नहीं लेना है, ऐसा ही बना लीजिए बस। क्या होगा जब आपको लोकेशन याद हो जाएंगे तो आप आराम से, और इससे क्या होगा आपको क्रम भी याद हो गया। अच्छा ये अगर हम उत्तर से पूरब, पूरब से पश्चिम जैसे पूछ लें, आकार के आधार पर, दिशा के आधार पर सब क्रम लगा देंगे कॉन्सेप्ट के साथ में। ऐसी 2-4 बार घूमिएगा, आरटी क्वेश्चन आपका क्या हो गया, समाप्त हो गया, खत्म हो गया। चलिए हम लोग आरटी क्वेश्चन के बाद थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं।
देखिए ये जो लोकेशन थी ये आर्टिक ओशन की थी। अब हम लोग अटलांटिक ओशन में आते हैं, मतलब अटलांटिक महासागर में आते हैं। अटलांटिक महासागर में आकर के महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में थोड़ा सा जानने का प्रयास करते हैं और यहाँ पर भी उसी तरह से घूमेंगे, बहुत आपको घुमाएंगे, टूर कराएंगे। चलिए हमारे साथ टूर कर लीजिए, बिना पैसों के टूर करा रहे हैं यहाँ पर। ओके, एक कंध दो काज हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर आप टूर भी कर रहे हैं और साथ में क्या हो रहा है, साथ में आप लोगों का यूपीएससी और पीसीएस और वनडे एग्जाम की तैयारी भी हो रही है। तो देखिए यहाँ पर देखिए ये लोकेशन लिखी हुई है, इधर आप लोग नाम देख सकते हैं, इधर हम लोग लोकेट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम अटलांटिक ओशन है, यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करेंगे हडसन की खाड़ी से। लेकिन देखिए यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा जेम्स बे, जेम्स की खाड़ी है, यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं। जेम्स की खाड़ी से आप टहलते टहलते जाएंगे तो आपको हडसन की खाड़ी देखने को मिलेगा और हडसन की खाड़ी से जैसे ही आगे जाएंगे आप टकरा जाएंगे किससे, आप उगमा पेनिसुलर से। पेनिसुलर क्या होता है, एक प्रायद्वीप होता है जिसके तीनों ओर जल होता है और एक उसका भाग होता है जो स्थल से जुड़ा हुआ होता है, उसको हम बोलते हैं प्रायद्वीप। जैसे भारत, दक्षिण भारत क्या है, एक आपको प्रायद्वीप नुमा देखने को मिलेगा क्योंकि दक्षिण भारत में तीनों ओर जल से घिरा हुआ है। ओके, तो देखिए यहाँ पर आपको एक उगमा पेनिसुलर देखने को मिलेगा और इसके बगल में आपको एक खाड़ी देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगी? खाड़ी। ये किसके बगल में है? उगमा के पड़ोस में है, तो इसलिए इसको उगमा बे या फिर उगमा की खाड़ी बोल देते हैं। हमको क्या मिला? उगमा की खाड़ी मिला। उगमा की खाड़ी से जैसे ही आगे जाएंगे तो हमें लेब्राडोर सी देखने को मिलेगा। लेब्राडोर सी से आगे टहलते टहलते आएंगे तो आपको यहाँ पर न्यू फॉन्डलैंड देखने को मिलेगा। न्यू फॉन्डलैंड से जैसे ही आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर जो ये आपको गैप दिख रहा है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ये जो गैप है ना, यहाँ पर ही आपको पड़ोस में देखने को मिलेगा नोवा स्कोटिया। ओके, क्या देखने को मिलेगा? नोवा स्कोटिया देखने को मिलेगा। और नोवा स्कोटिया के बगल में जो देखिए इस तरह से जगह दिख रही है, देखिए आपको एकदम क्लियर करके दिखा देते हैं जिससे आपको कंफ्यूज ना हो। देखिए ये क्या है? नोवा स्कोटिया है। नोवा स्कोटिया के इस तरफ बगल में देखिए एक खाड़ी टाइप की दिख रही है जिसको बोलते हैं फंडी की खाड़ी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? फंडी की खाड़ी बोलते हैं, बे ऑफ फंडी। लिख लीजिए बे ऑफ फंडी। अब देखिए बे ऑफ फंडी है, ये किस लिए फेमस है? बे ऑफ फंडी है ये वस्त्र उद्योग के लिए बहुत ज्यादा फेमस आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर वस्त्र उद्योग का बहुत ज्यादा विकास हुआ है और वस्त्र उद्योग के साथ में यहाँ पर जलयान उद्योग का भी विकास हुआ। वस्त्र उद्योग का सुन के ही लड़कियों के मन में तो लड्डू फूट गए होंगे, बोले अब बनारस की साड़ी नहीं पहनना है, अब हमको कहाँ से लेकर के आना है, बे ऑफ फंडी के इधर से हमको कपड़े मंगाने हैं। अब तो और जो ससुराल वाले हैं उनके तो और भी खर्चे बढ़ गए, कोई बात नहीं आप लोग ले लेना। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दूसरा यहाँ पर जलयान उद्योग है, वो भी बहुत ज्यादा यहाँ पर डेवलप हुआ है। तो देखिए बे ऑफ फंडी से जैसे ही आप थोड़ा सा आगे जाएंगे, थोड़ा सा आगे टहलते हुए जाएंगे तो देखिए यहाँ पर आपको इस तरह से हुक टाइप का देखने को मिलेगा। न्यूयॉर्क से थोड़ा सा ऊपर, न्यूयॉर्क से थोड़ा सा ऊपर इस तरह से हुक टाइप का देखने को मिलेगा, जिसको बोलते हैं केप कोड।
क्या बोलते हैं? Cape code. Cap के बारे में आपको पहले ही बता चुके हैं। केप क्या होता है? एक अंतरीप होता है। क्या होता है? केप कोड क्या है? एक अंतरीप है। क्या है? एक अंतरीप। अंतरीप क्या होता है? स्थल का ही एक किनारा होता है जिसका विस्तार जलीय क्षेत्र की ओर हो जाता है। ये भी जो प्रायद्वीप होता है उसी की तरह इसकी विशेषता पढ़ने में लगती है। इसका भी तीन ओर होता है, जल होता है और एक भाग होता है वो स्थल से जुड़ा हुआ होता है। लेकिन प्रायद्वीप क्या होता है? बड़ा होता है। ये क्या होता है? एक किनारा होता है स्थल का सिर्फ। लेकिन अगर आप बुक्स में पढ़ेंगे तो इसमें जैसे प्रायद्वीप में लिखा होगा प्रायद्वीप के तीनों ओर जल होता है, और इसमें भी सेम चीज लिखी होगी कि इसके तीनों ओर क्या होता है? जल होता है। बस क्या होता है, एक किनारा निकल जाता है भाई, स्थल होता है वो थोड़ा सा जलीय क्षेत्र की इधर निकल जाता है, उसी के लिए केप बोल देते हैं। जैसे आपको देखने को मिलेगा दक्षिण अफ्रीका में केप ऑफ गुड होप, जहां से वास्को डी गामा होते हुए भारत आया था, और साथ में कुर्ग था वो थोड़ा सा भटक गया था बेचारा और ऑस्ट्रेलिया की खोज कर दिया था अंटार्कटिका की जगह। ओके, कोई बात नहीं, वो उनकी किस्मत थोड़ी सी बेकार थी, कोई बात नहीं। तो देखिए ये चीज आपको देखने को मिलेगी अंतरीप। तो देखिए पूछा जा सकता है निम्न में से कौन सा अंतरीप है। जैसे ही आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो देखिए जहां पर न्यूयॉर्क है, यहाँ पर ही ये आपको एक द्वीप देखने को मिलेगा लॉन्ग आइलैंड, जो कि काफी महत्वपूर्ण है लॉन्ग आइलैंड। तो ये आपको देखते हुए चलना है इसी तरह से। अब चलिए हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जगह नहीं इसलिए थोड़ा सा नीचे हम लोग चलते हैं तो हम देखते हैं और उसी की देखिए आगे की चल रही है। देखिए 11वें नंबर की, यानी कि ऊपर हम लोग 10 देख चुके हैं, उसी के आगे टहलते हुए आ रहे हैं। अभी हम लोग रुके नहीं, बहुत घुमक्कड़ हैं भाई, रुकने वाले नहीं है। आज तो पूरा पूरा उत्तरी अमेरिका है उसको गोल गोल चक्कर लगा देंगे। तो देखिए इधर हम लोगों ने देखा था कि ये क्या था, लॉन्ग आइलैंड था। लॉन्ग आइलैंड से आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो देखिए वॉशिंगटन डीसी देखने को मिलेगा। वॉशिंगटन डीसी के देखिए ध्यान से देखिएगा अपने एटलस में, तो आपको इस तरह से एक जगह दिख रही होगी। क्या दिख रही होगी? एक जगह दिख रही होगी खाड़ी नुमा। तो इसी के लिए बोलते हैं चिसपकी बे बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? चिसपकी बे बोलते हैं। ओके, देखिए जो चिसपकी बे है ये बहुत ज्यादा फेमस है मोतियों के उत्पादन के लिए। अब देखिए फिर से लड़कियां होंगी एकदम एकदम फूली नहीं समा रही होंगी, अरे यहाँ से ही हमको माला माला मंगाना है। तो यहाँ पर क्या होता है, मोतियों का उत्पादन, मोतियों का उत्पादन प्रोडक्शन होता है वो बहुत ज्यादा आपको देखने को मिलेगा चिसपकी बे में। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लोकेशन है। जैसे ही आप थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे यहाँ पर चिसपकी बे से, तो देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक केप हैटरस देखने को मिलेगा। देखिए केप हैटरस क्या है, केप हैटरस के पास में आपको देखने को मिलेगा सबसे बड़ी, विश्व की सबसे बड़ी आपको ऑफशोर बार देखने को मिलेगी, मतलब अपतट रोधिका देखने को मिलेगी। पार्ट नंबर 1 में बता चुके हैं अपतट रोधिका क्या होती है, एक बार आपको फिर से बता देते हैं। अब देखिए अमेरिका का मैप कैसे ड्रॉ करना होता है, देखिए इस तरह से आपको बनाना है और फिर इधर से ये हडसन की खाड़ी है, इस तरह से बनाना है, इस तरह से छोड़ देना है। ये क्या हो गया, अमेरिका का आधा पार्ट बन गया, इधर जगह नहीं इसलिए नहीं बनाए। तो देखिए यहाँ पर हम लोग देखिए थे सबकी बे से थोड़ा सा नीचे इस तरह से ये क्या है, अपतट रोधिका है। ओके, यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Cape Hatteras. Okay, Cape Hatteras, और केप हेटरस है यहाँ पर ही विश्व की सबसे लंबी, विश्व की सबसे लंबी अपतट रोधिका है, अपतट रोधिका पाई जाती है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ऑफशोर बार, ऑफशोर बार के नाम से जानते हैं। यानी कि ऑफशोर बार क्या होता है, समुद्री तरंगों के द्वारा जो अवसाद होते हैं, सेडिमेंट्स होते हैं, उन्हें ला करके तट के पास में डिपॉजिट कर दिया जाता है, जिससे आपको एक बार देखने को मिल जाएगा, एक ब्लॉकेज देखने को मिल जाएगा। तो ये सबसे बड़ी ब्लॉकेज, सबसे बड़ी अपतट रोधिका आपको देखने को मिलेगी विश्व की। और इसी तरह से एक एग्जांपल और आपको दे देते हैं भारत में, तो भारत में श्रीहरिकोटा है, वो इसका एक आपको बेस्ट एग्जांपल देखने को मिलेगा। श्रीहरिकोटा, श्रीहरिकोटा जो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, भारत और श्रीहरिकोटा है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग जानते हैं। अगर आप लोग थोड़ा सा स्पेस में थोड़ा सा इंटरेस्ट रखते हैं तो आप लोग जानते होंगे, और जो लोग नहीं जानते बताइए श्रीहरिकोटा है वो किस लिए इंपॉर्टेंट है, वहां से ऐसे कौन से साइंस वाले जो प्रोग्राम है वो चलते हैं, एक बार आपको कमेंट करके बताना है। ओके, तो देखिए केप हेटरस है, यहाँ पर विश्व की सबसे बड़ी अपतट रोधिका देखने को मिलेगी। ओके, तो चलिए हम लोग फिर से आते हैं अपने टॉपिक पर। तो यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर हम लोगों के लिए देखने के लिए मिला था केप हेटरस। केप हेटरस के आगे जाएंगे तो आपको यहाँ पर देखिए बहामा द्वीप समूह देखने को मिलेगा। बहामा द्वीप समूह है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि एक कोरल द्वीप देखने को मिलेगा, कोरल्स के द्वारा बनाया गया द्वीप है। ओके, ये क्या है, एक कोरल द्वीप है। ओके, अब कोरल द्वीप है तो यहाँ पर कोरल कितनी सुंदर यहाँ पर संरचनाएं नीचे देखने को मिलेंगी, ये कोरल द्वीप है। ओके, अब कोरल द्वीप से आप थोड़ा सा आगे जाएंगे भाई, अब इस पे रुके थोड़ी ना रहेंगे, कितने मजे लेंगे यहाँ पर रुक करके, बोर हो जाएंगे भाई, समुद्र के अंदर रहते रहते नमकीन नमकीन हो जाएंगे। तो थोड़ा सा निकल आइए भाई, नाव पर बैठिए, फिर से चलिए। फिर देखिए आप इधर आएंगे तो आपको फ्लोरिडा प्रायद्वीप देखने को मिलेगा, फ्लोरिडा पेनिनसुला देखने को मिलेगा। फ्लोरिडा पेनिनसुला से आगे जैसे जाएंगे तो आपको गल्फ ऑफ मैक्सिको देखने को मिलेगा। गल्फ ऑफ मैक्सिको से जब आप लेकर रहे होंगे तो इधर से आप टकराएंगे थोड़ा सा, तो ये आपको देखने को मिलेगा यूकाटान पेनिनसुलर देखने को मिलेगा, यूकाटान प्रायद्वीप देखने को मिलेगा। आप यूकाटान प्रायद्वीप के बाद आप लोग कहाँ प्रवेश कर जाएंगे? कैरेबियन सी में प्रवेश कर जाएंगे। कहाँ? एक कैरेबियन सी में प्रवेश कर जाएंगे। और एक कैरेबियन सी है, देखिए कैरेबियन सी है, इसको इस पूरे रीजन को कैरेबियन द्वीप भी बोल देते हैं, एंटिलीज द्वीप भी बोल देते हैं। ऐसा क्यों है, चलिए हम लोग देख लेते हैं। साथ में वेस्ट इंडीज भी इसको बोलते हैं। चलिए आपको बताते हैं यहाँ पर। तो देखिए इस रीजन के लिए कलर चेंज कर लेते हैं। इस रीजन के लिए जो आपको ये रीजन देखने को मिल रहा है, इसी के लिए कैरेबियन द्वीप समूह भी बोल देते हैं, क्योंकि ये कैरेबियन सी में पड़ता है, इस वजह से तो आपको देखने को मिलेगा। इसको क्या बोल देते हैं? कैरेबियन आइलैंड्स भी बोलते हैं, या फिर इनको एक और नाम से जाना जाता है वेस्ट इंडीज, वेस्ट इंडीज के नाम से भी जाना जाता है। अगर आप लोग मैच के थोड़े से प्रेमी होंगे तो आपको पता होगा वेस्ट इंडीज की जो टीम है वो बड़ी खतरनाक देखने को मिलेगी। तो वेस्ट इंडीज क्या है, इन्हीं द्वीपों के समूह को वेस्ट इंडीज बोल दिया जाता है। ओके, इसके अलावा एक नाम से और जाना जाता है एंटलीज के नाम से, एंटलीज आइलैंड्स के नाम से भी इनको जाना जाता है, एंटलीज। ओके, एंटलीज आइलैंड्स के नाम से भी जाना जाता है, द्वीप समूह के नाम से जाना जाता है। एंटलीज आइलैंड्स क्यों बोलते हैं? देखिए एंटलीज आइलैंड्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि एंटलीज पर्वत श्रेणी का विस्तृत रूप ही आपको देखने को मिलेगा। ओके, एंटलीज पर्वत श्रेणी का ये आपको विस्तृत रूप देखने को मिलेगा, इसलिए इसको एंटलीज द्वीप भी बोल देते हैं। लेकिन इन्हें हम दो भागों में बांट करके देखते हैं। एक को बोलते हैं ग्रेटर एंटलीज भी बोल देते हैं, एक को बोल देते हैं ग्रेटर एंटलीज बोलते हैं। आप लोगों के लिए देखिए अच्छे से नोट्स बनाने हैं। और दूसरा लेजर एंटलीज बोलते हैं। लेजर, लेजर का मतलब क्या होता है? लघु, छोटा। ओके, तो देखिए ग्रेटर का मतलब होता है बेहद और लेजर का मतलब होता है छोटा। तो देखिए जो बड़े बड़े द्वीप हैं उनको हम बोलते हैं ग्रेटर एंटलीज। छोटे छोटे जो द्वीप देखने को मिलेंगे, कैरिबियन द्वीप देखने को मिलेंगे या फिर वेस्ट इंडीज देखने को मिलेंगे, इनको लेसर एंटलीज के नाम से जाना जाता है। जैसे आप इधर से आएंगे, हम यहाँ पर यूकाटान पर थे ना, यूकाटान प्रायद्वीप, तो यूकाटान प्रायद्वीप से आएंगे तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा क्यूबा। तो क्यूबा एक आपको द्वीप देखने को मिलेगा, इस रीजन का सबसे बड़ा भी है। ओके, फिर क्यूबा के बाद आपको हैती देखने को मिलेगा। और देखिए हैती, देखिए बीच में एक लाइन है, ये एक द्वीप देखने को मिलेगा, बीच में लाइन है, तो इधर वाला जो पश्चिम वाला पार्ट है ये हैती है ओके, क्यूबा के बाद आता है हैती, और इसी से लगा हुआ इसी पार्ट में जो पूर्वी पार्ट है इसका उसे बोलते हैं डोमिनियन रिपब्लिक। ये क्या है? डोमिनियन रिपब्लिक देखने को मिलेगा। और ये क्या है? प्यूर्टो रिको, आपको बहुत महत्वपूर्ण द्वीप देखने को मिलेगा। फिर इधर आ जाता है जमैका। तो देखिए, और इधर ऊपर आपको बहामा द्वीप समूह, जो कोरल द्वीप अभी आपको बताए थे। तो देखिए ये जो मुख्य मुख्य है ना, इन्हीं को बोलते हैं ग्रेटर एंटलीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं इनको? ग्रेटर एंटलीज बोलते हैं। और इसी तरह से इधर बहुत सारे छोटे छोटे द्वीप देखने को मिलेंगे, बहुत सारे छोटे छोटे द्वीप समूह देखने को मिलेंगे। इस तरह से इनको बोलते हैं लेजर एंटलीज बोल देते हैं, और सामूहिक रूप से इन्हें कैरेबियन आइलैंड्स भी बोल देते हैं। कुछ भी बोल लीजिए, बस एक ही नाम है, बस अलग अलग तरह से इन चीजों को जानते हैं। कैरेबियन द्वीप समूह के नाम से भी इनको जानते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों का? कभी भी अब कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। देखिए इसमें जो मुख्य मुख्य है, तो ये कुछ देश हैं जो स्वतंत्र हैं, ये पूरे के पूरे देश देखने को मिलेंगे, लेकिन मैक्सिमम यहाँ पर जो देश हैं वो स्वतंत्र संप्रभु देश नहीं है। उन पर किसी ना किसी देश का आधिपत्य है, किसी ना किसी देश का वहां पर नियंत्रण देखने को मिलेगा। तो आप लोग इस तरह से देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो देखिए किसी में लिखा हुआ है FR लिखा हुआ है, US लिखा हुआ है, UK लिखा हुआ है, मतलब उन देशों का यहाँ पर आधिपत्य है, उनका यहाँ पर कब्जा है। तो ये स्वतंत्र देश नहीं है, इसमें से कुछ हैं वो आपको स्वतंत्र देश देखने को मिलेंगे। ओके, तो ये चीज। अब देखिए जैसे ही आप इधर गए थे क्यूबा, क्यूबा के बाद आप लोग हैती, फिर डोमिनियन रिपब्लिक, प्यूर्टो रिको और फिर नीचे जमैका। जमैका के बाद आप कहाँ जाएंगे भाई? तो जमैका के बाद आपको देखिए गल्फ ऑफ डेरिन देखने को मिलेगा, यहाँ पर गल्फ ऑफ डेरिन। अब गल्फ ऑफ डेरिन के बाद आपको पनामा कैनाल देखने को मिलेगा, पनामा नहर देखने को मिलेगी। अब आप प्रवेश कर जाएंगे पनामा नहर में। देखिए पनामा क्या है, एक आपको उत्तरी अमेरिका का आखिरी देश देखने को मिलेगा। इसके बाद दक्षिणी अमेरिका स्टार्ट हो जाता है। तो दक्षिणी अमेरिका में तो हमको जाना नहीं, तो हम पनामा कैनाल में प्रवेश करेंगे और जैसे ही पनामा कैनाल में हम प्रवेश करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा हम कहाँ आ जाएंगे, हम आ जाएंगे प्रशांत महासागर में, पैसिफिक ओशन में आ जाएंगे। यानी कि अभी हम कहाँ थे, अटलांटिक ओशन में थे, अब हम कहाँ आ गए, पैसिफिक ओशन में आ गए। यानी कि पनामा कैनाल कौन से दो महासागरों को जोड़ती है? आंसर मिल गया आप लोगों के लिए। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। तो देखिए जैसे ये पनामा कैनाल है मानते हैं, ओके, तो एक इसका ये वाला छोर देखने को मिलेगा, एक इधर देखने को मिलेगा। तो ये आपको पूर्वी देखने को मिलेगा और ये कौन सा है, ये आपको पश्चिमी देखने को मिलेगा। तो जो पूर्वी वाला है ये गल्फ ऑफ डेरिन है, और इधर आपको देखने को मिलेगा, इधर भी एक खाड़ी है जिसको बोलते हैं पनामा की खाड़ी। तो पनामा की खाड़ी कहाँ है, प्रशांत महासागर में है। और पूरब में गल्फ ऑफ डेरिन है, वो कहाँ है, वो आपको अटलांटिक महासागर में देखने को मिलेगी। चलिए हम लोग आगे जाते हैं और थोड़ा सा देखने का प्रयास करते हैं। अब हम कहाँ देख रहे हैं, पैसिफिक ओशन की देख रहे हैं, यानी कि हम अमेरिका के पश्चिमी भाग में आ गए हैं, उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी भाग में। तो अभी हम कहाँ थे, पनामा कैनाल। पनामा कैनाल से जैसे ही हम लिख लेंगे तो आपको गल्फ ऑफ पनामा देखने को मिलेगा। गल्फ ऑफ पनामा कहाँ है, प्रशांत महासागर में।
गल्फ ऑफ पनामा है, इससे थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो जहां पर कोस्टा रिका है, यहाँ पर आपको एक खाड़ी देखने को मिलेगा, कोरोनाडो की खाड़ी। कोरोनाडो की खाड़ी के बाद कोई इधर इंपॉर्टेंट नहीं, कोई बात नहीं, आगे चले आइए तो यहाँ पर गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया देखने को मिलेगा। लेकिन गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में आगे गए, रास्ता बंद मिल गया आपको, तो लौट के आए। जब लौट के आए तब आपको मिला यहाँ पर कैलिफोर्निया प्रायद्वीप, कैलिफोर्निया पेनिनसुला आपको मिला। फिर देखिए आप आगे जाएंगे कोई इंपॉर्टेंट चीज नहीं मिलेगी आपको। जहां पर यूएसए और कनाडा बॉर्डर है तो वहां पर आपको एक वैंकूवर आइलैंड देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? वैंकूवर आइलैंड देखने को मिलेगा। और वैंकूवर आइलैंड से जैसे आप ऊपर जाएंगे तो आपको एक और द्वीप देखने को मिलेगा, क्वीन चार्लोट आपको देखने को मिलेगा, क्वीन चार्लोट आइलैंड। और जैसे ही इससे थोड़ा सा ऊपर और जाएंगे तो आपको अलेक्जेंडर आर्चीपेलागो देखने को मिलेगा। यहाँ पर ए है, ओके, यहाँ पर करेक्शन कर लीजिए। ये क्या है? अलेक्जेंडर द्वीप समूह है, मतलब द्वीपों का एक समूह देखने को मिलेगा। आर्चीपेलागो क्या होता है? आर्चीपेलागो होता है, इसका मतलब होता है द्वीपों का समूह, द्वीपों का समूह। ओके, तो पूछा जा सकता है, तो अलेक्जेंडर द्वीपों का एक समूह आपको पूरा देखने को मिलेगा। इससे थोड़ा सा आगे जाएंगे तो आपको गल्फ ऑफ अलास्का देखने को मिलेगा। गल्फ ऑफ अलास्का मतलब अलास्का की खाड़ी में अब आप लोग पहुंच गए। अलास्का की खाड़ी से जैसे ही थोड़ा सा आगे जाएंगे तो आपको एक द्वीप देखने को मिलेगा जिसे बोलते हैं कोडक आइलैंड बोलते हैं। कोडक आइलैंड से जैसे आप जाएंगे तो एक द्वीप की पूरी एक श्रृंखला देखने को मिलेगी, एक माला टाइप की देखने को मिलेगी इस तरह से, जैसे अर्धचंद्राकार। तो इसको बोलते हैं अल्यूशियन द्वीप समूह बोलते हैं। और अल्यूशियन द्वीप समूह के जैसे आप उत्तर में जाएंगे तो आप लोग बेरिंग सी में पहुंच जाएंगे, बेरिंग सागर में पहुंच जाएंगे। और बेरिंग सागर में के बाद आप लोग बेरिंग स्ट्रेट में पहुंच जाएंगे, मतलब बेरिंग जल संधि। और जैसे ही जल संधि से आप लोग ऊपर जाएंगे फिर से आर्टिक ओशन में पहुंच जाएंगे। लेकिन आर्टिक ओशन में घूम चुके हैं, लौट आइए भाई, वहां नहीं जाना है, अभी गलियों के बार बार चक्कर नहीं लगाना है। ओके, तो देखिए अब आपको यहाँ पर एक देखने को मिलेगा हवाईयन द्वीप देखने को मिलेगा। हवाईयन द्वीप क्या है? एक द्वीप समूह है, इसमें 8 प्रमुख द्वीप आते हैं और साथ में 15 है वो छोटे छोटे द्वीपों को शामिल किया गया है। ओके, द्वीपों को इसमें शामिल किया गया है। अब देखिए जो हवाईयन द्वीप है, और यहाँ पर हम हवाईयन तुल्य ज्वालामुखी के बारे में भी आपको कुछ दिन पहले ही पढ़ाए हैं, ज्यादा समय पहले नहीं, कुछ ही दिन पहले आप लोगों की क्लास चली है। तो बताइएगा हवाईयन तुल्य ज्वालामुखी है, वहां पर जो ज्वालामुखी विस्फोट होता है वो तीव्रता के साथ होता है या फिर उसका उद्गार होता है वो हल्के हल्के होता है? आपको कमेंट करके जरूर बताना है। और जो लोग अभी हमारे प्रोग्राम से नहीं जुड़े हैं वो लोग जुड़ सकते हैं, अभी आपको लास्ट में बता देंगे किस तरह से। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें हवाईयन द्वीप है ना, या इसकी जो राजधानी है इसकी जो राजधानी है वो आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग देखने को मिलेगी, होनोलुलु। क्या है इसकी राजधानी, क्या है? होनोलुलु आपको देखने को मिलेगी। बड़ा मस्त नाम है इसका, होनोलुलु। ओके, क्या नाम है? होनोलुलु। और आपको देखने को मिलेगा कि हवाईयन द्वीप के मध्य से कर्क रेखा होकर के गुजरती है और भारत से भी कर्क रेखा गुजरती है। और अगर हम उत्तरी अमेरिका की बात करें तो मैक्सिको से होकर के भी कर्क रेखा गुजरती है। ओके, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। तो देखिए ये देखिए, और इधर देखिए आपको ये जो कैलिफोर्निया प्रायद्वीप है वहां से भी कर्क रेखा गुजर रही है। अब देखिए प्रशांत महासागर के लगभग में मध्य में आपको हवाईयन द्वीप देखने को मिलेगा, यानी कि प्रशांत महासागर कोई जहाज है वो क्रॉस करता है तो उसे बीच में रुकना पड़ता है भाई, थोड़ा सा उसके लिए काम वाम कराना होता है, आराम करना होता है, खाना पीना खाना होता है, कब तक शिप पर वो लोग रहेंगे, तो लगभग में मध्य में पड़ता है। तो यहाँ पर जितने भी शिप इस रीजन से होकर के गुजरते हैं वो यहाँ पर ही रुकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे आपको डॉकयार्ड भी देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पर आकर के शिप विश्राम करते हैं। तो इसीलिए इसी वजह से हवाईयन द्वीप के लिए एक नए नाम से भी जाना जाता है, the cross road, the cross road, the cross road of the Pacific, of the Pacific, यानी कि प्रशांत, जो प्रशांत महासागर है उसका क्रॉस रोड देखने को मिलेगा। मतलब भाई इसी से होकर के क्या सारी शिपें जाती हैं, इसीलिए इसको cross road of the Pacific के नाम से भी जाना जाता है। ओके, तो इस तरह से आपको ये पढ़ते हुए चलना है। तो देखिए चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और आपको सभी इंटीग्रेटेड रूप से सारी चीजें पढ़ाते हैं जिससे आपको अच्छे से समझ में आए और आपको किस तरह से याद करना है। देखिए दबाव नहीं लेना है, जैसे गलियों में घूमते हैं वैसे ही आपसे मैप पर घूमना प्रारंभ करिए, पढ़ना छोड़ दीजिए। एटलस को कभी भी पढ़ा नहीं जाता, उसको विजुलाइज किया जाता है, देखा जाता है, घूमा जाता है। ओके, अब जो चीज अच्छी लग जाती है उसमें हम लोग 10-10 चक्कर 50-50 चक्कर लगा देते होंगे, तो अब यहाँ पर भी आपको चीजें अच्छी लगने लगेंगी तो यहाँ भी चक्कर लगाते रहिएगा। ओके, तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर बैफुट सी देखने को मिलेगा। यहाँ से ही हम क्या किए थे, स्टार्ट किए थे, आर्टिक ओशन से हम लोग स्टार्ट किए थे। तो देखिए इस तरह से आपको घूमते हुए जाना है, आपको बैफुट सी देखने को मिलेगा, फिर बैंक आइलैंड देखने को मिलेगा, फिर आपको विक्टोरिया आइलैंड देखने को मिलेगा। विक्टोरिया आइलैंड के बाद ऊपर आपको देखने को मिलेगा क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड, फिर आपको बैफिन आइलैंड देखने को मिलेगा, फिर बैफिन बे हम लोगों को मिला, फिर हमको ग्रीन आइलैंड। यहाँ पर क्या हो गया, आर्टिक ओशन की सभी की सभी लोकेशन कवर हो गई। ये सबसे बड़ा था, ये दूसरे नंबर पे था और साथ में विक्टोरिया था, ये तीसरे नंबर पे आपको देखने को मिलेगा क्वीन एलिजाबेथ आइलैंड है। ये हम लोगों ने देखा था कि इसे नॉर्थ मैग्नेटिक पोल के नाम से भी जानते हैं। कितना समय लगा, मुश्किल से 35 सेकंड में पूरा का पूरा आर्टिक ओशन खत्म। अब फिर हम लोग कहाँ आ गए थे, हम लोग आ गए थे अटलांटिक ओशन में, अटलांटिक महासागर में। हम लोग हडसन की खाड़ी से स्टार्ट किए थे, तो नीचे आपको जेम्स बे देखने को मिलेगा। फिर हम लोग कहाँ चले गए थे, हडसन की खाड़ी में। फिर हमको उगमा पेनिसुलर देखने को मिला, फिर उगमा हमें उगमा की खाड़ी देखने को मिली, उगमा बे देखने को मिली। फिर हम लोग आगे बढ़े तो हमको लेब्राडोर सी देखने को मिला। फिर हम आगे आए थे, फिर यहाँ पर हम लोगों के लिए न्यू फाउंडलैंड देखने को मिला। न्यू फाउंडलैंड से जैसे हम नीचे आए तो थोड़ा सा हमें देखने को मिला नोवा स्कोटिया। नोवा स्कोटिया के बगल में ही आपको एक खाड़ी देखने को मिलेगी जिसको बे ऑफ फंडी बोलते हैं। बे ऑफ फंडी हम लोगों ने देखा था। यहाँ पर वस्त्र और दलहन उद्योग का काफी विकास हुआ है। फिर हम थोड़ा सा नीचे आए तो नीचे हम आए तो हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा लॉन्ग आइलैंड देखने को मिलेगा। लॉन्ग आइलैंड के बाद आपको केप कोड भी देखने को मिलेगा इसी के पास में। और फिर आप लोग आएंगे तो यहाँ पर केप हेटरस देखने को मिलेगा। केप हेटरस की विशेषता क्या थी? केप हेटरस है वो सबसे विश्व की सबसे बड़ी ऑफशोर बार यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। फिर देखिए यहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट चीज नहीं थी। फिर हमको बहामा द्वीप, बहामा द्वीप क्या है, एक आपको कोरल द्वीप देखने को मिलेगा। फिर आप लोग इससे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो आप लोगों के लिए एक प्रायद्वीप देखने को मिलेगा, फ्लोरिडा प्रायद्वीप। फिर आप लोग खाड़ी में प्रवेश कर जाएंगे जैसे गल्फ ऑफ मैक्सिको बोलते हैं। फिर आप इससे टकराए होंगे, युकाटान पेनिनसुला से टकराए होंगे क्योंकि बहुत तेजी से आप घुमा करके लाए ना और वो ठुक गई वही आपकी इसमें, तो कोई बात नहीं, ठुक गई कोई बात नहीं। फिर आप रुके, फिर आपको कैरेबियन द्वीप समूह में जाना था। कैरेबियन द्वीप समूह है जिसको हम वेस्ट इंडीज के नाम से भी जानते हैं। और इसमें आपको कुछ मुख्य मुख्य द्वीप देखने को मिलेंगे जिसे हम ग्रेटर एंटिलीज के नाम से जानते हैं। कुछ छोटे छोटे द्वीप देखने को मिलेंगे जिसे हम लेसर एंटिलीज के नाम से जानते हैं। तो इसमें मुख्य कौन सा था? ये क्यूबा था। क्यूबा के बाद आपको हैती, हैती के पास में आपको डोमिनियन रिपब्लिक देखने को मिलेगा। फिर आपको प्यूर्टो रिको और नीचे आपको जमैका। जमैका के बाद इधर कोई जगह चीज बची नहीं घूमने लायक, हम सब कुछ घूम डाले थे। तो हम नीचे आएंगे तो गल्फ ऑफ डेरिन देखने को मिलेगा। गल्फ ऑफ डेरिन के बाद पनामा कैनाल देखने को मिलेगा। पनामा कैनाल से जैसे ही हम लोग बाहर आएंगे तो हम लोग प्रशांत महासागर में प्रवेश कर जाएंगे। तो यहाँ पर आपको पनामा गल्फ देखने को मिलेगा। थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो कोस्टा रिका के पास में आप लोगों के लिए यहाँ पर कोरोनाडो गल्फ देखने को मिलेगा। इससे फिर कोई चीज यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे जाएंगे तो आपको गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया देखने को मिलेगा, लेकिन आगे रास्ता बंद है तो लौट के आना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पर कैलिफोर्निया प्रायद्वीप देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पर कोई भी इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। फिर आप जहां पर यूएस और कनाडा का बॉर्डर है तो वहां पर एक आपको द्वीप देखने को मिलेगा जो वैंकूवर द्वीप है, और वैंकूवर द्वीप है। फिर उससे ऊपर आपको क्वीन चार्लोट आइलैंड देखने को मिलेगा। फिर आप ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आपको अलेक्जेंडर द्वीप समूह देखने को मिलेगा। फिर उससे अलेक्जेंडर द्वीप समूह से आगे जैसे ही बढ़ेंगे तो आपको अलास्का की खाड़ी, अलास्का की खाड़ी से आगे जैसे बढ़ेंगे तो वहां पर आपको कोडक आइलैंड देखने को मिलेगा। कोडक आइलैंड के बाद आपको एक द्वीप की इस तरह से माला देखने को मिलेगी जिसको एल्यूशियन द्वीप समूह बोलते हैं। फिर आपको बेरिंग सी देखने को मिलेगा। बेरिंग सी के बाद बेरिंग स्ट्रेट आ जाता है। जैसे ही आप बेरिंग स्ट्रेट को क्रॉस करेंगे तो प्रशांत महासागर से आप लोग आर्टिक ओशन में प्रवेश कर जाएंगे। फिर आर्टिक ओशन में फिर से वही आ जाएगा कि Beaufort Sea, Bank Island, Victoria Island, Queen Elizabeth Island, फिर बैफिन आइलैंड, बैफिन वे, फिर ग्रीनलैंड, फिर आप फिर से हडसन की खाड़ी में जाएंगे तो जेम्स बे, फिर आपको हडसन। तो देखिए इसी तरह से आपको सर्कल बनाते हुए चलना, कितने बार सर्कल बनाना है, कितने बार घूमना है, घूमते रहिए भाई, कम से कम 10 बार स्टार्टिंग में, और ज्यादा समय नहीं लगेगा मुश्किल से। देखिए जब आप पहली बार पढ़ेंगे देखते हुए पढ़िए, दूसरी बार देखते हुए पढ़िए, तीसरी बार देखते हुए पढ़िए, पांचवी बार देखते हुए पढ़िए, छठी बार आंखें बंद करके पढ़ने का प्रयास करिए, आपको एक याद होगा 2 याद होगा, 3 याद होगा, ऐसे करते करते आपको सारी लोकेशन याद हो जाएंगी। अभी देखिए हमें हमारे सामने एटलस ऐसा कुछ भी नहीं है, फिर भी हम क्या कर रहे हैं, आराम से बता दे रहे हैं, क्योंकि हम क्या करते रहते हैं, टहलते रहते हैं। थोड़ा सा इंटरेस्ट जगाइए। यहाँ भी आप घूमेंगे तो देखिए कितनी अच्छी अच्छी चीजें। अब भाई देखिए महारानी ऊपर ऊपर बैठी हुई है, क्वीन एलिजाबेथ देखने को मिलेगा, विक्टोरिया जी देखने को मिलेंगी। अरे इन्हीं को समझ लीजिए, इनको देख करके थोड़ा सा आंखें सेक लिया करिए, लेकिन घूमिएगा जरूर एटलस पर। ओके, तो इधर से घूमते घूमते इधर हवाई द्वीप आपको छूट गया होगा तो हवाई द्वीप होनोलुलु में थोड़ा सा चले जाइए, थोड़ा सा आराम कर लीजिए, अपनी बोट को थोड़ा सा विश्राम दे दीजिए। ओके, तो इसी तरह से आपको पढ़ते हुए चलना है। तो कितनी बार प्रैक्टिस करना है, 10 बार आपको प्रैक्टिस करना है, और ज्यादा समय नहीं, बस 5 मिनट, 5 मिनट बस। ओके, तो इसी तरह से आपको मैप बनाते हुए चलना है। ओके, अगर आप लोग vision ias जो टेस्ट सीरीज हमारी चल रही है, ओके, ये संडे को सॉल्व कराई जाती है, आप लोग आकर के ज्वाइन कर सकते हैं। अगर टेस्ट सीरीज हिंदी में डाउनलोड करना चाहते हैं विजन की, तो आप लोग हमारे ड्राइव पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। जाइएगा, प्लेलिस्ट आप लोगों को मिल जाएगी, उस प्लेलिस्ट में सब कुछ बताया है कि किस तरह से एक सिंगल क्लिक में आप सारी डाउनलोड कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, 3 मार्च से हमारा नया बैच है वो इंडियन ज्योग्राफी से स्टार्ट हो रहा है। आप लोग इसमें एडमिशन ले सकते हैं, जो अचीवर बैच है इसमें। ओके, तो अभी 3 मार्च से स्टार्ट हो रहा है, तो आकर के आप लोग ज्वाइन होंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसकी जो फीस है वो 99 रुपए प्रति मंथ है। इसके अलावा अगर आप लोग इस कोड का उपयोग करते हैं, अगर आप लोग वन टाइम पेमेंट करते हैं तो RG sir 9 code का यूज करिएगा तो आपको 60% का बम्पर डिस्काउंट अभी चल रहा है। आप लोग जाकर के बाई कर सकते हैं। बाई करने के लिए गूगल प्ले स्टोर पर आपको हमारी ऐप मिल जाएगी, इसको जाकर के इंस्टॉल कर लीजिए club ias aspirants के नाम से। इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए इस तरह से कुछ देखने को मिलेगा, होम, बैचेस और स्टोर। तो आप स्टोर पर क्लिक करिएगा। स्टोर पर क्लिक करने के बाद आपको एक सेकंड फाउंडेशन बैच दिखेगा। ये हमारा ओल्ड बैच है, इसमें आप लोगों के लिए एडमिशन नहीं लेना है। न्यू बैच स्टार्ट हुआ है, अचीवर बैच स्टार्ट हुआ है, ये न्यू बैच है, इसमें आप लोगों के लिए एडमिशन लेना है। इसकी जो फीस है वो 376 रुपए है। लेकिन अगर RG sir 9 code का उपयोग करेंगे तो इसकी जो फीस है वो घट करके सिर्फ 999 रुपए हो जाएगी। 60% का बम्पर डिस्काउंट अभी चल रहा है, तो जाकर के जल्दी से वन टाइम पेमेंट करिए और आराम से पढ़िएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि अगर आप लोग वन टाइम पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं तो आप 99 रुपए प्रति मंथ भी यहाँ पर पैसे पे कर सकते हैं। वहां पर आप जब जाएंगे तो वहां पर आएगा पे इंस्टॉलमेंट, तो पे इंस्टॉलमेंट वाला ऑप्शन भी आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं और आराम से अपनी पढ़ाई को जारी रख सकते हैं। और देखिए यहाँ पर आपको इस प्रोग्राम में आपको लाइव क्लासेस, टेस्ट सीरीज, असाइनमेंट सब कुछ A to Z दिया जाता है। 7 बजे से 9 बजे तक शाम को आपकी लाइव क्लासेस हमारी ऐप के ऊपर ही चलती हैं। इस प्रोग्राम में कितनी क्लासेस आपको मिलेंगी, कितने घंटे पर किस सब्जेक्ट पे क्लासेस चलेगी, इसकी विस्तृत जानकारी यहाँ पर दे रखी है। आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के देख सकते हैं या फिर एक विस्तृत वीडियो भी पड़ी है वो भी जाकर के आप लोग देख सकते हैं। डेमो क्लासेस देखना चाहते हैं तो डेमो क्लासेस भी आप लोग देख सकते हैं।
अगर आप लोग हमारे चैनल पे जाएंगे club ias aspirant, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, यहाँ पर बहुत कुछ कंटेंट आप लोगों के लिए प्रोवाइड कराया जाता है। तो देखिए एक achiever batch for IAS and PCS आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, इस प्लेलिस्ट में जाइएगा, इसमें बहुत सारे डेमो वीडियो पड़ी हैं, जाकर के देख लीजिए। और फर्स्ट वीडियो है जिसमें बताया किस तरह से ये प्रोग्राम चलेगा, साथ में आप लोग इसमें एडमिशन कैसे ले सकते हैं, सब विस्तार में बताया गया। इसके अलावा देखिए एक प्लेलिस्ट और दिखेगी आपको यहाँ पर vision ias test series को भी फॉलो कर लीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ में मैपिंग सीरीज तो आप लोग अभी देख ही रहे हैं, देख सकते हैं कितने अच्छे से सारी चीजें आप लोगों को प्रिपेयर कराई जा रही हैं, इसको भी देख लीजिए। यहाँ पर पार्ट नंबर 0 से हम लोग स्टार्ट किए थे। इसके अलावा देखिए मेंस के क्वेश्चन है, ये त्रिशा मैम के द्वारा दिए जाते हैं। और डेली टास्क वाली एक प्लेलिस्ट है, यहाँ पर डेली टास्क आप लोगों के लिए दिया जाता है, जिसमें बताया जाता है क्या पढ़ना है, क्या आपको रिवीजन करना है, मैपिंग टास्क सब कुछ दिया जाता है। एक यहाँ पर नई विजन की यहाँ पर शिवम सर के द्वारा टेस्ट सीरीज हमारे चैनल पे स्टार्ट की गई है। यहाँ पर आपको पूरा विजन पूरे एक साल का मई 2021 से लेकर के मई 2022 तक का करंट अफेयर कवर कराया जाएगा। जो लोग 2022 का पीटी दे रहे हैं उनके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको देखने को मिलेगी, तो आप लोग इसको फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा त्रिशा मैम डेली 12 बजे, दोपहर 12 बजे टॉप 50 क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराती हैं। यहाँ पर टॉप 50 क्वेश्चन में आप लोगों के लिए जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है, जैसे यूपीएससी, साथ में स्टेट पीसीएस जैसे कि एमपी पीसीएस हो गया, यूपी पीसीएस हो गया, बिहार, राजस्थान, यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं आईएएस में और पीसीएस में, तो वो सब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कराया जाता है। तो आप लोग इस सीरीज को भी आकर के ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, इसी तरह से अपना प्यार दिखाते रहें और आप लोग हमसे जुड़ के अपनी प्रिपरेशन को और ज्यादा एनहांस कर सकते हैं। ओके, चलिए इस लेक्चर को यहाँ पर ही फिनिश करते हैं। लाइक शेयर जरूर करें।